नमस्कार दोस्तों, स्वागत कर रही हूँ आप सभी का एक बार फिर से शिक्षा प्रवाह में। और बेटा, इस वीडियो में हम बात करेंगे एडमिशन और रिज़ल्ट की। तो जो बच्चे सीबीएसई से पढ़ाई कर रहे हैं, दिल्ली स्टेट में पढ़ाई कर रहे हैं, सिक्स टू एट्थ क्लास के उन सभी बच्चों का रिज़ल्ट आ चुका है और होपफुली सभी बच्चे पास भी हो गए हैं बहुत अच्छे मार्क्स के साथ। तो आप जिन्होंने सिक्स्थ पास किया है वो सेवन्थ में एडमिशन ले सकते हैं, फिफ्थ क्लास पास किया है सिक्स्थ में एडमिशन ले सकते हैं, इसी तरह से एट्थ क्लास पास की है तो नाइन्थ में एडमिशन ले चुक ले सकते हैं। उसकी गाइडलाइंस आ चुकी हैं। कब आपको रजिस्ट्रेशन कराना है, कहाँ पर कराना है, किस तरह से एडमिशन होगा, उसकी जानकारी मिलेगी आपको इस वीडियो पर। और वो बच्चे जिन्होंने नाइन्थ और इलेवेंथ के एग्ज़ाम दिए हैं तो उनका रिजल्ट कल है। सभी को बेस्ट ऑफ लक, अच्छे नंबरों से आप लोग पास हो, यही उम्मीद करता है शिक्षा प्रवाह। तो बेटा NON PLAN Admission जो आपके स्टार्ट होने वाले हैं सिक्स से नाइन्थ क्लास के लिए, तो डिपार्टमेंट ने उसके रजिस्ट्रेशन की डेट और जो तीन साइकिल में एडमिशन होंगे उसकी प्लानिंग कर ली है, सर्कुलर आउट हो चुका है। तो क्या क्राइटेरिया आप लोगों का रहा होगा और कब से एडमिशन स्टार्ट होंगे, तो यहाँ पर हेड ऑफ स्कूल को जानकारी दे दी गई है, मतलब सर्कुलर निकाल दिया गया है कि सिक्स्थ से नाइन्थ क्लास के जो एडमिशन है वो स्टार्ट होंगे कब से, तीन अप्रैल से। नए सेशन के लिए सेशन है आपका तेईस और चौबीस, ठीक है। ऑनलाइन एप्लीकेशन आपको फिल करनी है, क्या क्राइटेरिया होने वाला है इसके लिए, तो सिक्स टू एट्थ क्लास के जो बच्चे हैं वो आ, पास होना चाहिए उनको अपनी प्रीवियस क्लास में। अगर आपको सेवन्थ में एडमिशन लेना है तो आपके पास सिक्स क्लास पास करने की मार्कशीट होनी चाहिए कि आपने सिक्स क्लास पढ़ी है, ठीक है। इसके अलावा जो बच्चे नाइन्थ में एडमिशन लेना चाह रहे हैं उन लोगों के पास एट्थ क्लास उन्होंने पास किया है, वो एक रिकॉग्नाइज्ड स्कूल की आ, आ, उनके पास एक मार्कशीट होनी चाहिए कि भाई उन्होंने किसी रिकॉग्नाइज्ड स्कूल से एट्थ क्लास को पास किया है, ठीक है। तो ये है आपका सिक्स टू नाइन्थ एडमिशन। अब कौन से तारीख से, तीन चार तारीख से अब आपको क्या क्या करना है, क्या शेड्यूल है आपका, तो आप लोगों के जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होंगे बेटा वो होंगे तीन तारीख से, आप लोगों को पता है तीन अप्रैल से 2023 तक। वीडियो बेटा आपको मेरी अच्छी लग रही है, इन्फॉर्मेटिव लग रही है, तो मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करना है, लाइक करना है, कमेंट करना है और इसी तरह की और न्यूज़ आपको मिलते रहे उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है। तो साइकिल वन के एडमिशन आपके मंडे तीन तारीख से आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आप लोगों का स्टार्ट हो जाएगा तीन तारीख से, है ना, मंडे पाँच पीएम से लेकर के और दस तारीख को यानी कि दस अप्रैल तक आप लोगों को लगभग आठ दिन दिए जा रहे हैं मंडे टू मंडे।
अपने एडमिशन के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करने के लिए। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आप फ़ोन से भी कर सकते हैं और अगर फ़ोन से ना कर पाएँ तो आप अपने आसपास किसी भी नेट कैफ़े से जा कर के करा सकते हैं। इसके बाद है allotment of school to registered application by cluster level admission committee. ठीक है, मतलब जिनके पास अपनी एसएलसी होती है वो लोग कब करा पाएंगे? ग्यारह चार तेईस, यानी कि दस तारीख को मंडे तक आप रजिस्ट्रेशन कराएंगे। अलॉटमेंट हो जाएगा ग्यारह से सत्रह तारीख तक के बीच तक, यानी कि इसके लिए भी आपको लगभग सात दिन का टाइम दिया गया है कि जिन बच्चों ने रजिस्ट्रेशन करा दिया है उनको इन सात दिनों के अंदर अंदर स्कूल अलॉट कर दिया जाएगा। ठीक है, और फिर वो वाले बच्चे जिनके पास सी एल ए सी नहीं है, अलॉटेड नहीं है, उन लोगों की जो लिस्ट है, जो अलॉटमेंट ऑफ स्कूल है, वो हो जाएगा चौदह अप्रैल से लेकर के अठारह अप्रैल तक के लिए। ठीक है, इसके लिए भी बेटा आपको लगभग पाँच दिन का टाइम दिया गया है। ये आपके फर्स्ट साइकिल में जो एडमिशन होंगे उसके बारे में जानकारी आपको यहाँ पर दी जा रही है। इसके बाद सेकेंड साइकिल के भी एडमिशन होंगे और फिर थर्ड साइकिल के भी होंगे। तो allotment of school to registered applicants not allotted by C L A C and residing out of zone, यानी कि जोन से बाहर कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो किसी आ, मतलब थोड़ा दूर रह रहे होते हैं और उनको किसी दूसरे स्कूल में एडमिशन लेना होता है, तो उसके लिए भी चौदह अप्रैल से लेकर के अट्ठारह अप्रैल तक का टाइम है स्कूल अलॉट करने का। ठीक है, और इसके बाद आपको जो डिस्ट्रिक्ट, दूसरे डिस्ट्रिक्ट से इस डिस्ट्रिक्ट में एडमिशन लेना चाहते हैं, यहाँ पर रेंट पर रह रहे हैं या कोई दूसरी प्रॉब्लम है उनके साथ, उनको स्कूल अलॉट कर दिया जाएगा चौदह अप्रैल से लेकर के उन्नीस अप्रैल तक। तो बहुत ज़्यादा दिन इसमें नहीं लगेंगे। तीन अप्रैल से ये प्रक्रिया शुरू होगी और फर्स्ट साइकिल एडमिशन की ये प्रक्रिया उन्नीस चार तक समाप्त हो जाएगी। मतलब आपका रजिस्ट्रेशन भी हो जाएगा और स्कूल अलॉट भी हो जाएंगे। सेकेंड साइकिल जो आपके एडमिशन की बेटा शुरू होगी वो एक मई से शुरू होगी। ठीक है, यानी कि उन्नीस अप्रैल के बाद लगभग ग्यारह दिन एडमिशन नहीं होंगे और मतलब जो फर्स्ट लिस्ट है उसके अकॉर्डिंग एडमिशन होंगे, है ना। मतलब लिस्ट वगैरह आ जाएंगी, आप अपने डॉक्यूमेंट्स तैयार कर लेंगे और तीस अप्रैल तक एडमिशन ले लेंगे फर्स्ट साइकिल में अगर आपने रजिस्टर्ड किया है तो। उसके बाद जो सेकंड साइकिल है बेटा वो स्टार्ट हो जाएगी आपकी एक मई से और फिर वही सब आपका चलेगा इसके बाद बेटा ये आपका 26 मई तक आपका लिस्ट वगैरह आएंगी और उसके बाद आपको चार दिन का लगभग टाइम दिया जाएगा। चार दिन का नहीं, जून में लगभग वो एडमिशन चलते रहेंगे, मई और जून तक, ठीक है। और उसके बाद साइकिल थर्ड वाले जो एडमिशन होंगे वो आपके जुलाई से स्टार्ट होंगे, ठीक है, एक जुलाई से। तो ये जो भी डिटेल है एक जुलाई से लेकर के फिर आपकी जो लास्ट लिस्ट है वो आ जाएगी पच्चीस जुलाई को, ठीक है। तो इसके बाद आप लोगों को अभी ज़रूरत होगी कि किस तरह की तैयारी आपको करनी है एडमिशन के लिए, रजिस्ट्रेशन कहाँ पे करना है। तो जो ये तो थी गाइडलाइंस जो स्कूल को प्रोवाइड की गई हैं डिपार्टमेंट की तरफ से। अब एक वीडियो में इसके बाद आप लोगों को देखने मिलेगी ShikshaPravah पर, जहाँ पर अब पेरेंट्स को क्या-क्या करना है एडमिशन के लिए, ठीक है, किस तरह से रजिस्ट्रेशन कराना है, तो किन डॉक्यूमेंट्स को तैयार रखना है, उसके लिए मैं एक सेकेंड वीडियो आप लोगों को प्रोवाइड कराऊंगी ShikshaPravah पर, वहाँ पर आप उस वीडियो को देख सकते हैं। तो आपको वीडियो कैसी लगी, जानकारी कैसी लगी, कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें इसी तरह से और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को देखने के लिए। Thanks for watching guys.